नमस्कार दोस्तों, apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। Amitabh Bachchan जो कि सदी के महानायक हैं, उनके घर में एक अलग प्रकार का कमरा है जिसे रिकॉर्डिंग रूम भी कहा जाता है, लेकिन Amitabh Bachchan ने इस, इस कमरे का नाम सप्तस्वर रखा है। आपको बता दें कि इसे मिनी म्यूजिक स्टूडियो के तौर पर बनाया गया है, जहां रिकॉर्डिंग डबिंग की जाती है। आपको बता दें कि Amitabh Bachchan अपने ब्लॉग पर भी इसके बारे में बता चुके हैं। 80 वर्ष के हो चुके Amitabh Bachchan इस स्टूडियो में अपना काम निपटा लेते हैं, जिसकी वजह से उन्हें ज़्यादा इधर-उधर जाना नहीं पड़ता। आमतौर पर एक्टर्स डबिंग करने के लिए स्टूडियो में जाते हैं, लेकिन Amitabh Bachchan इसी स्टूडियो में डबिंग कर लेते हैं और आसानी से अपना काम निपटा लेते हैं। ये कमरा बेहद खास है क्योंकि यहाँ पर अंदर की आवाज़ बाहर और बाहर की आवाज़ अंदर नहीं जाती और यहाँ Amitabh Bachchan शांति से अपना काम निपटा सकते हैं। इसीलिए उन्होंने इस कमरे का नाम सप्तस्वर रखा है, यानी कि सात सुरों का संगम। और आपको बता दें कि यह जगह उनके ऑफिस Janak में स्थित है, जहां पर काम का पूरा वातावरण बनाया गया है और यहीं पर Amitabh Bachchan का ऑफिस भी है। अगर ये जानकारी आपको रोचक लगी हो तो इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।